हेलो फ्रेंड्स, तो ये हैं दो बजट स्मार्टफोन जो कि आपको जो है 6000 से भी कम प्राइस में आपको देखने को मिल जाएंगे। तो सबसे पहले जो फ़ोन है वो है हमारे पास यहाँ पर जो है देख सकते हो रेडमी का A2 phone, जो कि अभी बिल्कुल लॉन्च हुआ है और काफ़ी ज़्यादा कमाल का फ़ोन है। और दूसरा जो फ़ोन है भाई वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर फ़ोन है, यहाँ पर ये है आईटेल का A60 phone. दोनों फ़ोन्स आपको 6000 से नीचे के देखने को मिलने वाले हैं। तो आज हम इनका जो है कंपैरिजन करने वाले हैं कि आपको इन दोनों फ़ोन्स में से अगर एक फ़ोन लेना हो तो आप जो है 6000 तक का कौन सा फ़ोन आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा और आपको कौन सा जो फ़ोन है वो आपको यहाँ पर जो है परचेस करना चाहिए। तो सबसे पहले ये है आपको मिल जाता है कुछ इस तरीके का, यहाँ पर देख सकते हो आईटेल का A60 phone और दूसरा है हमारे पास रेडमी का A2 phone, ठीक है। दोनों ही फ़ोन्स जो है काफ़ी ज़्यादा कमाल के हैं। तो आपको बॉक्स कुछ इस तरीके का मिल जाता है। ये है हमारे पास itel A60 का बॉक्स, जो कि आपको जो है यहाँ पर वेरिएंट देख सकते हो दो जी बी रैम और बत्तीस जी बी आपको स्टोरेज मेमोरी कार्ड देखने को इस वाले फ़ोन में मिल जाएगी। तो वहीं पर दूसरी तरफ बात करें तो ये हमारे पास जो है रेडमी का A2 phone, यहाँ पर आप देख सकते हो इस वाले फ़ोन में भी जो है आपको दो जी बी रैम और बत्तीस जी बी स्टोरेज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, क्योंकि दोनों ही फ़ोन्स में जो है दो जी बी रैम और बत्तीस जी बी आपको स्टोरेज देखने को मिल रही है। बट ऐसे में आपको जो है फ़ोन कौन सा बेस्ट रहने वाला आपके लिए, ठीक है, उसके बारे में आपको पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी। उसके बाद आप खुद ही डिसाइड कर लोगे कि भाई ये फ़ोन मेरे लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट रहने वाला है, क्योंकि दोनों ही फ़ोन में आपको अलग अलग फीचर्स मिलने वाले हैं, कौन से में आपको ज़्यादा एक्स्ट्रा फीचर्स मिलेंगे उसके बारे में यहाँ पर हम बात करने वाले हैं। तो, तो उससे पहले देखते हैं कि हमें बॉक्स के साथ क्या क्या चीज़ें हमें कंटेंट जो है बॉक्स के अंदर देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोनों ही फ़ोन्स में आपको जो है यूज़र मैनुअल देखने को मिल जाएगी। तो ये हमें एक जो है यहाँ पर देख सकते हो आईटेल की तरफ से मिलती है, दूसरी जो हमें रेडमी की तरफ से मिलती है। तो कुछ इस तरह की आपको ये है फर्रे देखने को मिल जाएंगे। चलिए इनको साइड में रखते हैं। अब बात करते हैं हम चार्जर की। तो ये जो चार्जर है ये मिलता है आपको टेन वोल्ट का चार्जर, जो कि हमें रेडमी की तरफ से मिलता है, और ये जो दूसरा चार्जर है ये हमें आईटेल की तरफ से देखने को मिल जाता है। तो दोनों ही जो चार्जर है वो एवरेज है, नॉर्मल चार्जर आपको देखने को मिल जाते हैं टेन टेन वोल्ट के। तो कुछ इस तरीके आपको चार्जर मिल जाते हैं, ठीक है। वहीं पर हम दूसरी तरफ बात करें तो ये आपको मिल जाता है, देख सकते हो यहाँ पर यूएसबी केबल मिलता है। तो आपको दोनों ही फोन्स में किसी में भी आपको जो है टाइप सी देखने को नहीं मिलता, तो यहाँ पर जो है ये चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी, ठीक है। तो ये आपको जो मिलता है कुछ इस तरह केबल मिलता है, दोनों ही व्हाइट मिल जाते हैं, और ये, ये आपको यूएसबी केबल देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो केबल्स दोनों के साथ जो है काफ़ी सिमिलर देखने को मिल जाते हैं, बिल्कुल सेम ही देखने को मिलते हैं, ठीक है। चार्जिंग केबल के बाद यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो है हमें itel A60 की तरफ से हमें एक चीज़ और देखने को मिल जाती है जो मुझे काफ़ी बढ़िया लगी। तो यहाँ पर जो आपको प्रोटेक्टिव केस मिल जाएगा प्लास्टिक में, ट्रांसपेरेंट, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो ये है itel A60 की तरफ से आपको जो है ट्रांसपेरेंट केस मिलता है व्हाइट कलर का, और ये काफ़ी हार्ड भी है। तो प्रोटेक्टिव केस मिलता है, तो ये चीज़ मुझे काफ़ी बढ़िया लगी, ठीक है। तो रेडमी के साथ ये आपको चीज़ नहीं मिलती है, तो एक तो ये आपको ये बड़ा फीचर्स मिलता है कि आपको इसके साथ केस मिल जाता है, तो आपको कहीं और से लेने की जरूरत नहीं पड़ने की है, आपको इससे थोड़ी सी सेफ्टी फ़ोन की आपकी रहने वाली है, ठीक है। तो बाकी आप जो है कमेंट करके बताना कि आपको केस चाहिए था या नहीं चाहिए था, क्योंकि रेडमी के साथ आपको ये केस जो है देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। बाकी अब हम बात करते हैं फ़ोन्स की। तो सबसे पहले जो फ़ोन्स आपको मिलता है ये है हमारे पास रेडमी का A2 phone, जिसमें आपको कैमरे का सेटअप कुछ इस तरह देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको जो रियर कैमरा है पीछे की साइड में ये मिलता है आपको आठ मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, और यहाँ पर जो है एलईडी फ्लैश के साथ बाकी जो है चीज़ें देख सकते हो, डुअल कैमरा सेटअप मिलता है पीछे की साइड में। बाकी अगर स्क्रैचेस वगैरह की बात करें तो पीछे आपको इस वाले उस पर पीछे जल्दी से स्क्रैचेस वगैरह देखने को नहीं मिलेंगे। दोनों ही फोन्स पे ये चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी। वहीं पर बात करें तो नीचे आपको रेडमी का लोगो मिल जाता है, जो कि यहाँ पर आपको दिखाई नहीं देगा, तो कलर से इसका ऐसा है यहाँ पर, ठीक है।
इसके बाद यहाँ पर हम बात करें तो यहाँ पर आपको देख सकते हो एक जैक मिल जाता है। तो जैक की बात करें यहाँ पर दोनों ही फोन्स में आपको जो है थ्री पॉइंट फाइव का ऑडियो हेडफोन जैक मिल जाता है। यहाँ पर जो देख सकते हो यहाँ पर चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है यूएसबी, और यहाँ पर एक माइक मिलता है। वहीं पर साइड की बात करें तो वॉल्यूम अप डाउन मिलते हैं साइड में, और यहाँ पर जो है ऊपर की बात करें तो आपको स्पीकर इस वाले फोन में ऊपर मिलता है रेडमी वाले में, ठीक है। वहीं पर बात करें यहाँ पर सिम स्लॉट मिल जाती है, इसमें डबल सिम कार्ड एक एसडी कार्ड यूज कर पाओगे ईजिली। तो फ्रंट कैमरे की बात करें तो आपको इस वाले फोन में फ्रंट कैमरा मिलता है फाइव मेगा का, काफी बढ़िया डिस्प्ले के साथ यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो डिस्प्ले देख सकते हो इस वाले फोन में आपको डिस्प्ले मिलती है सिक्स पॉइंट फाइव इंच की एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाती है। तो वहीं पर हम बात करें यहाँ पर जो हमारे पास आता है ये देख सकते हो आईटेल का ए सिक्सटी फोन। तो इस वाले फोन में आपको काफ़ी अच्छे फीचर्स मिलते हैं। तो कैमरे का सेटअप काफ़ी अलग देखने को मिल जाता है। इस वाले फोन में भी आपको जो रियर कैमरा है वो आपको मिलता है आठ मेगापिक्सल का सेल्फी, यहाँ पर जो है रियर कैमरा मिलता है। तो वहीं पर जो पीछे साइड में डिजाइन देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। बट इस वाले फोन में आपको रेडमी से एक ज़्यादा अच्छी चीज़ मिलती है, वो है इसका फिंगरप्रिंट सेंसर, जो कि आपको पीछे की साइड में मिलता है, जिसकी वजह से जो उसका डिजाइन है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है कुछ इस तरीके से, जो काफ़ी बढ़िया यहाँ पर जो काम करने वाला है। बाकी पीछे की साइड में इस वाले फोन में आपको जो स्क्रैचेस वगैरह जल्दी से देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि पीछे आपको ये रफ टाइप में देखने को मिल जाता है। वहीं पर बात करें तो लोगो जो है पीछे आपको आईटेल का इस तरीके मिलता है, जो काफ़ी दूर से यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। वहीं पर बात करें नीचे की साइड में तो आपको देख सकते हो स्पीकर मिल जाता है नीचे की साइड में जस्ट, और यहाँ पर जो है आपको यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिलता है, माइक मिल जाता है। वहीं पर बात करें साइड की तो साइड में आप देख सकते हो पावर ऑन ऑफ वाला बटन, वॉल्यूम अप डाउन मिल जाते हैं। ऊपर की साइड में आपको एक सेंसर मिलता है जो कि आपको थ्री पॉइंट फाइव में ऑडियो हेडफोन जैक देखने को मिल जाता है। इस तो सिम स्लॉट मिल जाती है जिसमें आप जो डबल सिम कार्ड एक एसडी कार्ड यूज कर पाओगे बिल्कुल इजीली, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो। वहीं पर बात करें इसके फ्रंट कैमरे की तो आपको इस वाले फोन में ही फ्रंट कैमरा जो फाइव मेगापिक्सल का मिल जाता है। अगर बात करें इसके डिस्प्ले की तो इस वाले फोन में आपको जो डिस्प्ले थोड़ी ज़्यादा बड़ी मिल जाती है redmi a2 के मुकाबले में। तो आपको इसमें जो है सिक्स पॉइंट सिक्स इंच की आपको एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है। तो डिस्प्ले के मामले में भाई काफ़ी ज़्यादा बढ़िया फोन जो है होने वाला है। तो दोनों फोन्स में जो फीचर्स है वो तो यहाँ पर आप देख सकते हो सेम ही मिल जाते हैं। दोनों फोन्स में यहाँ पर आपको सिमिलर देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि वॉल्यूम अप डाउन जो है बिल्कुल सिमिलर देखने को मिलते हैं। बाकी नीचे की साइड में जो पोर्ट है वो भी आपको साइड में मिल जाते हैं। बट यहाँ पर एक चीज़ का डिफरेंस आपको मिलता है, जो redmi a2 phone है इसमें आपको फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं मिलता है, जबकि आपको जो है itel a60 वाले फोन में यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। तो ये मुझे काफ़ी बढ़िया चीज़ लगी। जबकि आपको रेडमी जो हमारे पास ए टू फोन है इस वाले फ़ोन का जो प्राइस मिलता है ये आपको डिस्काउंट मिलने के बाद आपको छः हज़ार रुपये का देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आप अगर इसको परचेस कर दोगे तो ठीक है। वहीं पर ये मैंने जो फ़ोन परचेस कराई है itel a60 phone जो है ये मैंने साढ़े पाँच हज़ार रुपये का परचेस किया था डिस्काउंट मिलने के बाद। तो पाँच सौ रुपये का आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा दोनों ही फोन्स में। बट जो है पाँच सौ रुपये कम में भी आपको जो है itel a60 वाले फोन्स में ज़्यादा फीचर्स जो आपको देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहला जो है यहाँ पर देखो फिंगरप्रिंट सेंसर का है जो कि आपको इस वाले फोन्स में मिलता है, जबकि आपको रेडमी वाले फोन्स में ये चीज़ देखने को नहीं मिलती है। दूसरी चीज़ है कि दोनों फोन्स में आपको जो है डिस्प्ले में थोड़ा सा अंतर देखने को मिल जाता है, क्योंकि itel a60 वाले फोन में आपको थोड़ी सी जो डिस्प्ले वो ज़्यादा बड़ी देखने को मिल जाती है कंपेयर टू redmi a2 के मुकाबले में, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये चीज़ देख ही सकते हो, नोट भी कर सकते हो। और दोनों ही फोन्स जो है चलाने में काफ़ी ज़्यादा मजा आने वाला है, क्योंकि दोनों ही फोन्स में जो है प्रोसेसर आपको बिल्कुल सेम उसका देखने को मिल जाता है। वहीं पर बात करें redmi a2 वाले फोन में जो है इस वाले में आपको प्रोसेसर मिलता है मीडियाटेक का हेलियो जी थर्टी सिक्स का मिलता है। तो वहीं पर आपको जो है itel a60 वाले फोन में आपको इसमें यूएनओसी का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। तो परफॉर्मेंस के मामले में दोनों ही फोन्स अपनी अपनी जगह पर बढ़िया है, तो परफॉर्मेंस के मामले में ज़्यादा आपको कोई सा भी अच्छा देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो प्राइस के हिसाब से वहीं दोनों फोन्स में अगर बात करें बैटरी की, तो दोनों ही फोन्स में आपको जो है पाँच एमएच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है। तो बैटरी के मामले में दोनों ही फोन्स बढ़िया है, ठीक है। कोई किसी भी फोन में भी आपको कम ज़्यादा देखने को नहीं मिलती है, तो बैटरी के मामले में इक्वल फोन होने वाले हैं। बट यहाँ पर चलाने के मामले में देखोगे तो भाई दोनों ही फोन्स की जो परफॉर्मेंस है वो बढ़िया आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो चलाने के मामले में काफ़ी बढ़िया है। बट यहाँ पर हम बात करने वाले जो कैमरा है, तो कैमरे की जो परफॉर्मेंस है कौन से फ़ोन में आपको ज़्यादा बेटर देखने को मिलेगी उसके बारे में यहाँ पर हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मैंने कुछ सैंपल्स क्रिएट लिए हैं यहाँ पर फ़ोन्स में, जो कि मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोनों फ़ोन्स में जो है यहाँ पर हम गैलरी को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर चलिए गैलरी को मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। तो गैलरी को मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है और दोनों ही फ़ोन्स में जो है मैंने सेम उस पर फोटो क्लिक किए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, जूम करके मैं आपको दिखाता हूँ दोनों ही फ़ोन्स में। तो एक जो फ़ोन है हमारे पास देख सकते हो, ये है हमारे पास आईटेल का जो है ए सिक्सटी फ़ोन और ये जो है हमारे पास ये है रेडमी का, ठीक है, redmi a2. दोनों ही फ़ोन्स में आप देख सकते हो, दोनों ही फ़ोन्स में जो फ्रंट कैमरे से मैंने फोटो क्लिक की तो ज़्यादा खास आपको अंतर देखने को नहीं मिलेगा। दोनों ही फ़ोन्स में सेम चीज़ देखने को मिलती है और जो पीछे ब्राइट है वो ज़्यादा देखने को मिलती है, एक में आपको ज़्यादा डार्क देखने को मिलता है। और अगर हम इनके जूम की बात करें तो भाई पिक्सल इतने ज़्यादा फट जाते हैं कि आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। तो कैमरा क्वालिटी बिल्कुल सेम होने वाली है, ऐसा नहीं कि आपको एक फ़ोन में अच्छा कैमरा मिल रहा है दूसरे फ़ोन में आपको ज़्यादा बेकार मिल रहा है। तो कैमरा क्वालिटी ये मैंने पोर्ट्रेट मोड यूज़ किया तो इस वाले में भी आपको अच्छी डिटेल्स देखने को मुझे नहीं मिली। यहाँ पर जूम करके मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो कुछ इस तरीके की जो फोटो है वो आपको देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पर देख सकते हो, एक में आपको ज़्यादा डार्क देखने को यानी कि लाइट देखने को मिलेगा ब्राइट फोटो, और एक में आपको जो है लो लाइट में देखने को मिलेगा ज़्यादा ही, ठीक है, डार्क। तो इसके बाद मैंने यहाँ पर जो देख सकते हो यहाँ पर एक फोटो क्लिक किया तो यहाँ पर जो है नेचुरल फोटो था ये। तो इसमें जो कलर्स हैं दोनों ही फ़ोन्स में तो अच्छे कलर्स देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। इसके बाद बाकी मैंने एक फोटो और क्लिक किया तो दोनों फ़ोन्स में आप देख सकते हो, तो यहाँ पर जो है कैमरा क्वालिटी तो कौन से फ़ोन्स में आपको ज़्यादा बेटर लगी वो आप खुद ही डिसाइड कर सकते हो, ठीक है। बाकी जो यहाँ पर फीचर्स की बात करूँ मैं तो कौन सा फ़ोन्स अगर आपको लेना चाहिए कौन सा नहीं लेना चाहिए, तो देखो redmi a2 जो फ़ोन है इसका जो प्राइस वो मिलता है आपको जो है छः हज़ार रुपये का मिलता है। बट इस वाले फ़ोन्स का अगर डिस्काउंट मिलने की बात करें तो ये मैंने साढ़े पाँच हज़ार रुपये का जो परचेस किया और ये वाला छः हज़ार का परचेस किया है। तो पाँच या पाँच सौ रुपये में आपको जो कम देखने को मिल रहा है आईटेल का ए सिक्सटी फ़ोन, पहले तो इसका प्राइस भी कम है पाँच सौ रुपये, और यहाँ पर जो फीचर्स इसमें थोड़े से ज़्यादा मिल रहे हैं रेडमी के मुकाबले में, ठीक है। तो देखो एक तो सबसे बड़ी चीज़ जो है फिंगरप्रिंट सेंसर आपको देखने को मिल जाता है इस वाले फ़ोन में, जो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। और लुक डिज़ाइन आप यहाँ पर देख ही सकते हो दोनों फ़ोन्स में कौन से फ़ोन का जो लुक है ज़्यादा बेहतरीन लग रहा है, कौन से फ़ोन का लुक आपको अच्छा लग रहा है, तो आप खुद ही कमेंट करके बताना। बाकी डिस्प्ले भी आपको itel a60 की ज़्यादा बढ़िया देखने को मिल जाती है, बड़ी डिस्प्ले है, क्योंकि रेडमी वाले फ़ोन में आपको 6.5 इंच की मिलती है एच डी प्लस, तो इसमें आपको 6.6 इंच की आपको एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। तो चलाने के मामले में तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों फ़ोन आपको सेम देखने को मिलते हैं। बट आप जो है कमेंट करके बताना कि आपको कौन सा फ़ोन अच्छा लगा। अगर आप इनमें से कोई से एक फ़ोन लोगे तो आपको कौन सा जो है लेना चाहिए, ठीक है। तो आप खुद ही डिसाइड कर लेना। बाकी मैंने जो इसके फीचर्स है वो बता दिए हैं। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।